पूर्व नागपुर में ट्रक लाइन फूटने से सड़क धंस गई। बुधवार की शाम को यह हादसा हुआ। इस सड़क धंसने के कारण आपको बता दें कि यातायात पूरी तरह से ठप रहा। सड़क धंसने के कुछ मिनट पहले ही कुछ महिलाएं और युवती उस रास्ते से गुजरी थी। मनपा प्रशासन की आपात सेवा टीम ने मौके पर पहुंचकर सावधानी की एवं कुछ उपाय योजनाएं की। पूर्व नागपुर में ट्रंक लाइन फूटने से सड़क धंस गई। दरअसल ये सड़क धंसने के कुछ समय पहले ही कुछ महिलाएं वाहनों से वहां पर गुजरी थी। मनपा प्रशासन की आपात सेवा टीम ने मौके पर पहुंचकर सावधानी की उपाय योजनाएं भी की। आपको बता दें कि ये घटना शाम करीब 8 बजे के करीब की है। सुभान नगर में सुंदर अपार्टमेंट के पास एक होटल के पास से गुजरने वाले प्रमुख मार्ग के भीतर से ट्रंक लाइन गुजरती है। इससे डिप्टी सिग्नल का मुख्य चैम्बर भी जुटा हुआ है। करीब 3 दशक पुराने इस चैम्बर की मरम्मत की मांग काफी समय से की जाती रही है। बताया गया है कि भंडारा मार्ग पर एक अपार्टमेंट में जल जमाव होने के कारण वहां का पानी मोटर पंप के माध्यम से ट्रंक लाइन में डाला जा रहा है। लिहाजा माना जा रहा है कि ट्रंक लाइन पर दबाव पड़ने से सड़क धंस गई। फिलहाल घटनास्थल पर पहुंचे मनपा के पूर्व स्थायी समिति सभापति ने कहा कि इस तरह की घटनाओं को रोकने के लिए प्रशासन को सचेत रहना चाहिए।
सर मुझे बताइए, यहाँ पहले तो अपना नाम बताइए और यहाँ पर एग्जैक्टली क्या हुआ था, ये गड्ढा कैसे पड़ा उसके बारे में बताइए।
गड्ढा कैसे? मेरा नाम सचिन अग्रवाल है। हमारा रेसिडेंस यही है। तो एक्चुअली कल शाम को 4-5 बजे आवाज़ आई अचानक से और ये गड्ढा हो गया। देखा तो ये पूरा ज़मीन अंदर चला गया था।
इसके पीछे क्या वजह मानते हैं? आपके नज़रों के सामने यहाँ पर कई वाहन भी गुजरते हैं और जहाँ तक रोड का भी काम शुरू है।
हाँ, ट्रैफिक तो इधर दिन भर रहता है बहुत ज़्यादा।
हम्म
कलमना की भी गाड़ियाँ आती है और काफ़ी ट्रक्स भी जाते आते रहते हैं।
हम्म हम्म।
और क्या अभी इंटरनल रोड है तो ये सब होना नहीं चाहिए। खैर इधर तो ज़्यादा वेट आने से भी हो गया होगा, बट एक्चुअल में क्या है, कल वाटर ज़्यादा हुआ है, पानी रेनी 2 दिन से बहुत ज़्यादा हुआ है, तो रोड्स का पानी और इस रोड्स का पानी पूरा इधर छोड़ दिया गया पंपिंग करके, तो उस वजह से ये नीचे हो गई है रोड।
अच्छा अच्छा।
आपको बता दें कि पूर्व नागपुर के निचले क्षेत्रों की कई बस्तियों में अब भी जल जमाव व कीचड़ के कारण घातक स्थिति बनी हुई है। INBCN news के लिए कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।